हे गाइस तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ lauki aur chane daal की सब्ज़ी। तो यहाँ पे lauki को मैंने कट कर लिया है। साथ में यहाँ मिक्सर के जार में मैंने लहसुन, अदरक, हरे मिर्च और टमाटर को रखा है पेस्ट बनाने के लिए। और chane daal को मैंने चार से पाँच घंटे भिगो के और फिर लिया है। आप भी भिगो कर ही बनाएं इसे, तभी ये चने की दाल और lauki की सब्ज़ी अच्छी बनेगी। और यहाँ पे चढ़ा दिया है मैंने कुकर, इसमें डाल रही हूँ ऑयल। उसके बाद डालूंगी जीरा, तेज़पत्ता और एक खड़ी लाल मिर्च जो कि मैंने डाल दिया था, वो वीडियो मिस हो गई। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया प्याज। प्याज जैसे ही ब्राउन हुआ, जो पेस्ट मैंने बना के रखा था टमाटर, लहसुन, मिर्ची और अदरक का, वो डाल दिया। अब इसको अच्छे से भूनेंगे, लेकिन उसके पहले यहाँ पे मसाले ऐड कर लेंगे। तो मसालों में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालना होता है, हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला और मिर्चा पाउडर मैंने यहाँ पे ऐड किया है। मैंने यहाँ सब्जी में धनिया नहीं डाला क्योंकि सब्जी मसाले में ऑलरेडी धनिया होता है। तो ये देखिए यहाँ पे मसाले बहुत अच्छी तरीके से भुन गए थे। उसके बाद मैंने डाल दिया है चने की दाल और अब मैं डाल दूंगी इसमें lauki। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आखिरी में डालिए ताकि आपको अंदाज़ा मिल सके आपकी सब्जी के अनुसार। तो इसी वजह से मैंने नमक पहले नहीं डाला था। तो अब ये देखिए यहाँ पे सारे मसालों को सब्जी में मैंने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ आखिरी में नमक ऐड कर रही हूँ और उसके बाद इसमें ऐड करूँगी पानी। और उसके बाद कुकर के ढक्कन को लगा के दो से तीन सीटी तक आने का वेट कीजिए और ये सब्जी जो है वो रेडी हो जाएगी। और गाइज ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए यहाँ पे जो सीटी है कुकर की लग चुकी है, तो थोड़ी देर वेट करेंगे और जैसे ही सीटी निकल जाएगी आपकी सब्जी तैयार है। तो ये देखिए सब्जी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। बस थोड़ा सा इसमें एक चीज़ डालना बाकी था, धनिया पत्ता, जो कि मैंने डाल दिया है। और इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ, किसी चीज़ के साथ खाओ, बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैं अभी चावल के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं और लग रही है ना ये बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो गाइज आज की recipe कैसी लगी ज़रूर बताएं कमेंट करके, और साथ में लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अभी के लिए बाय बाय।